अपने डार्क अंडराम्स को हलका करने के लिए आपको बुन्यादी बातों से शुरुवात करनी होगी। अपने अंडराम्स को exfoliate करना शुरू करें और अपने डियोड्रेंट या एंटी पॉर्स्पिरेंट को बदलें जो कि डार्क अंडराम्स का कारण हो सकते हैं। आप तंग कपडों के वजाए धीली ढाले कपड़े पहनने का भी पर्यास कर सकते हैं जिससे कम घर्षन होता है। आपके शेयर के कुछ हिस्से आपके शेयर के बाकी हिसों की तुन्ला में गहरे रंके हैं। आपके गोहनी, घुटने, अंडराम्स इनमें से ही कुछ एरिया है। डार्क अंडराम्स किसी वेक्ति को असहच करा सकता है और उन्हें आराम दाय कपड़े पहनने से रोख सकते हैं। अंडराम्स के काले होने के कई कारण हो सकते हैं। हाला कि कुछ घरेलू उपा हैं जिनका इस्तेमाल कर आप डार्क अंडराम्स से छुटकारा पा सकते हैं और अपने डार्क एरिया को चमका सकते हैं। चलिए जानते हैं कि डार्क अंडराम्स को चमकाने के लिए हम क्या-क्या घरेलू उपाई कर सकते हैं। पहला है नीमू, आप अपने अंडराम्स को हल्का करने के लिए नीमू का इस्तेमाल कारगर हो सकता है आपके लिए, नीमू को काटे और उसके मोटी सलाइस को अपने अंडराम्स पर कुछ मिनट के लिए रगड़ें, कुछ मिनट के बाद अंडराम्स को गरम पानी से धोएं, इसे थपथपा कर सुखाएं और मॉस्चोराइजर लगा ले दूसरा है आलू अपने अंडरामस के लिए आलू का इस्तमाल करने के लिए आलू को कद्दू कस करके उसका रस निकाल ले इसे प्रभावित चगह पर लगाएं और सूखने दे कुछ मिनट बाद इसे धोले और मॉस्चोराइजर लगा ले तीसरा है निमू का रस और हल्दी निमू के रस और हल्दी का पिष्ट बनाएं और इसे अपने अंडरामस पर लगाएं और उन्हें तीस मिनट के लिए छोड़ दे और सूखने दे इसे धोकर फिर सुखा ले चौथा है नारियल का तेल यह घटक कई समस्याओं का समाधान है और यह डार्क अंडरामस के लिए भी सही है नारियल का तेल लगाएं और इसे कुछ मिनट के लिए रहने दे फिर अपने अंडरामस को गुगुने पानी और साबुन से धोले इस स्टेप को हफते में दो से तीन वार फॉलो करें अगर यह आप नुस्का अपनाती है तो कुछी दिनों में आपके डार्क अंडरामस के क ठीको ने लगेगा